हेलो फ्रेंड्स आप लोग का फिर से स्वागत है आज के वीडियो में और आज हमनों कुश्चन नमर 55 पर आ गया है तो 55 नमर कुश्चन सॉल्व करते हैं तो क्या बोल रहा है दर रिलेटिव पर्मिटिविटी ऑफ इन सुलेटर कैननोट भी टिरेटिव ओ यार एपसले न आड ौ इसी भी सुलेटर के लिए क्या नहीं होना चाहिए इटा मार ओप्षां फूर हो जाएगा क्यों कि इन फैनपिनीदी के लिए तो मेतल या इलाए के लिए होता है ठीक है तो यह एमसी क्या फ्रेंट्स इसको याद रखना कि रिलेटिप पर में उटीज होता है किसे भी इंसिलेटर के लिए वह इन्फिरिटी नहीं होता है नहीं हो सकता है ठीक है तो चलिए नेक्स्ट कुश्चन पर कितना पर आगा 56 नमर कुश्चन पर इसको पढ़कर सॉलिशन करते हैं एन इलेक्ट्रिक टाइप पॉल प्लेज देने यूनिफर्म इलेक्ट्रिक फिल्ड इस इन इस्टेबल एक्यूलिवीडियम एक्यूलिवीडियम तो क्या बल रहा है एक इलेक्ट्रिक डापल को रखा ग चाहिए एक इलेक्ट्रिक डापॉल और एलेक्ट्रिक फिल्ड के बीच में ठीटा खमान बताना है अज इसको रखा गया कि इसमें एक इस्टेबल एक्यूलिवीडियम तो इस्टेबल एक्यूलिवीडियम का मतलब समदिए यहां पर पिच्छर से भी आप समझ सकते हैं यानि तो ऐसे समझते हैं फॉर्मूला हम क्या जानते हैं potential energy का फॉर्मूला हम लोग जानते हैं हम लोग यहां लिखते हैं ठीक है इसको we know that हम लोग क्या जानते हैं कि potential potential energy वड़ावर क्या होता हमारा potential dipole गुना में minus dipole गुना में electric field cos यह जानते हैं तो बोल रहा है कि dipole कैसे place किया गया dipole is placed in place है किसमे in a cubilrium प्लेस केस में रखा गया equilibrium stable equilibrium है stable equilibrium है stable equilibrium है stable equilibrium है theta के दो मान पर एक ही मान पर possible है stable equilibrium बोलिए या ने तरसी को बोलिए minimum है ठीक है तो किस पर हमारा potential difference minimum हो जाता या stable equilibrium में चला जाता है हमारा potential energy हम लोग जानते हैं यह हो जाता है इसका formula होता है हमारा क्या कि पोटेंशियल पोटेंशियल एनर्जी तो पोटेंशियल एनर्जी को represent करते हैं यू से तो यू बढ़ाबर क्या हो गया माइनस पी इ कॉस ठीटा ठीक है तो हमारा पोटेंशियल एनर्जी मीनिमम हो या stable equilibrium में हो तो क्या लिखते हैं कि minimum potential energy हैंसे इस्टेबल equilibrium का formula क्या हो था है कि कॉस का जो मान होना चाहिए कॉस ठीटा ठीटा का जो मान होना चाहिए वो कितना होना चाहिए ठीटा का मान हमारा होना चाहिए 0 degree ठीक है तो यू रावर पूट करोगे तो माइनस पी इ कॉस 0 degree का मान क्या होता है तो यू इक्वल टू यू इक्वल टू कॉस जीरो का मान आपका कॉस जीरो का मान आपका होता 1 तो पी इंटू 1 तो यू इक्वल टू क्या हो जागा माइनस पी इ ठीक है यह हमारा क्या दर्सा था यह फॉर्मूला हमारा दर्सा था है हमारा पोटेंशियल जो इनर्जी है वह कितना केस में है मीनिमम है याने तो इस्टेवल एक्वल बीडियम में है तो इसे मैं पूछ रहा है कि एंगल बीटूइन जो एंगल बीटूइन पूछा जा रहा है में इत एंगल बीटूइन पूछ इलयक्टिक डापुल और पोटिंशियल इनर्जी में क्या हूँआ रहा clapping जी मतलब potential energy हमारा stable equilibrium में चला गया थो इस दोनों के बीच में मतलब इस दोनों के बीच में एंगल के क्यों इसी के एंगल पर निर्फ़र कर रहा ना potential energy तो उस कमान कितना हो गया zero degree ठीके फ्रेंस तो आप को समझ माया होगा solution कि हमारा equilibrium कब कोई भी डाइपोल अगर हम एलेक्ट्रिक फिर्ड भी रखते हैं तो एक्विडियम कंडिशन में कब जाता है जब हमारा cost ठीटा कमान क्या होता है जीरो डिग्री होता है ठीके फ्रेंस तो समझ माया होता है चलिए नेक्स्ट वीडियो में अलो फ्रेंस अब हम लोग कुश्चन नमर कितना पार आ गया फिप्टी सेवन नमर पर यह एक हैं से क्यू टाइप का कुश्चन है तो था डाइलेक्ट्रिक यूज इन हाई और डाइलेक्ट्रिक यूज इन हाई वोल्टिज ट्रांसफॉर्मर इस क्या होता है जो हाई वोल्टिज ट्रांसफॉर्मर होता है उसके दलिए डाइलेक्ट्रिक का यूज क्या जाता है किसका क्या जाता है तो आप जामते होंगे पॉर्सलीन का करते हैं किसका करते हैं तो चलिए फिर से next question में बढ़ते आगे